हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है प्रदीप। स्वागत है आपका स्टडी सर्च पॉइंट के यूट्यूब चैनल पर। उम्मीद है आप सभी लोग स्वस्थ और कुशल से होंगे। जैसा कि भारत के भूगोल विषय की वीडियो सीरीज हमारी चल रही थी, तो उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए वीडियो के इस अंक में सिंधु और सतलज नदी के अपवाह तंत्र पर हम चर्चा करेंगे। उम्मीद है ये वीडियो का अंक आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता तो अपने साथियों से भी साझा करें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य प्रेस करें ताकि हमारे चैनल पर अपलोड किए जाने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। शुरू करेंगे आज के अपने इस वीडियो के अंक को, जिसमें सबसे पहले हम बात करेंगे सिंधु नदी को लेकर के। सिंधु नदी की अगर हम बात करते हैं तो सिंधु नदी का पौराणिक और ऐतिहासिक महत्व रहा है। सिंधु नदी का उल्लेख सबसे प्राचीनतम वेद ऋग्वेद में मिलता है और सिंधु नदी सबसे ज़्यादा वर्णित नदियों में मानी जाती है ऋग्वेद के अंतर्गत, और इसका सिंधु नदी का एक सौ छिहत्तर बार उल्लेख ऋग्वेद में किया गया है और इसका आर्थिक महत्व यहाँ पर बताया गया है ऋग्वेद के अंतर्गत, जिसके चलते सिंधु नदी को इसके आर्थिक महत्व के चलते हिरण्यनी नदी के नाम से जाना जाता है। तो हिरण्यनी नदी के नाम से सिंधु नदी का वर्णन किया गया है ऋग्वेद में, जो कि इसके आर्थिक महत्व को दर्शाता है और इसको परावत सागर में गिरने वाली नदी बताया गया है। परावत सागर यानी कि अरब सागर में गिरने वाली नदी इसको बताया गया है। तो ऋग्वेद में अरब सागर को परावत सागर कहा गया है और जो कि सिंधु नदी का गिरने का एक प्रमुख क्षेत्र है। और सिंधु नदी का उद्गम की अगर हम बात करते हैं तो तिब्बत के पास कैलाश मानसरोवर झील के निकट बोखार चू नामक ग्लेशियर है, वहां से ये उद्गमित होती है। और ऐतिहासिक महत्व की अगर हम बात करते हैं सिंधु नदी की, तो सिंधु नदी के तट पर ही प्राचीन विश्व की सबसे विकसित नगरीय सभ्यता, जिसको हड़प्पा सभ्यता के नाम से जाना जाता है और जिसका समयकाल 2300 ईसा पूर्व से लेकर के 1750 ईसा पूर्व के मध्य यह संस्कृति फली फूली और विकसित हुई थी। उस नदी का विकास यहाँ पर हो, उस सभ्यता का विकास यहाँ पर होता है। तो हड़प्पा सभ्यता सिंधु नदी के तट पर ही फली फूली और विकसित हुई है, जिसका समयकाल 2300 ईसा पूर्व से लेकर के 1750 ईसा पूर्व तक रहा है। उसके बाद यह संस्कृति लुप्त हो गई थी। हालांकि इस सभ्यता के, हड़प्पा सभ्यता के लुप्त होने का कोई स्पष्ट प्रमाण नहीं मिल पाया अभी तक इतिहासकारों को, ठीक है। तो सिंधु नदी के तट पर हड़प्पा सभ्यता, जिसको कांस्ययुगीन सभ्यता कहा जाता है, सिंधु नदी घाटी सभ्यता कहा जाता है, सैंधव सभ्यता कहा जाता है, का विकास हुआ था, जो कि इस नदी के ऐतिहासिक महत्व को दर्शाता है, ठीक है।
सिंधु नदी दुनिया की सबसे बड़ी नदी घाटी प्रणालियों में से मानी जाती है। जिस तरह से अमेजन नदी है, नील नदी है, गंगा नदी है, ब्रह्मपुत्र नदी है, तो सिंधु नदी की जो जल प्रणाली है उसको दुनिया की सबसे बड़ी नदी घाटी वाली जल प्रणाली में शामिल किया जाता है। और इसका जो अपवाह क्षेत्र है, यानी कि जिन क्षेत्रों से यह जल को ग्रहण करती है, वह लगभग ग्यारह लाख पैंसठ हजार वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र से जल को ग्रहण करते हैं एक बड़ी नदी का रूप धारण करती है सिंधु नदी। तो ग्यारह हजार, ग्यारह लाख पैंसठ हजार, ठीक है, ग्यारह लाख पैंसठ हजार वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र से जल को ग्रहण करती है, जो कि कैलाश मानसरोवर झील के पास बोखारचू नामक ग्लेशियर से उद्गमित होने के बाद अरब सागर में जाकर के गिरती है। भारत के क्षेत्र में इसका जल संग्रहण क्षेत्र तीन लाख इक्कीस हजार दो सौ नवासी वर्ग किलोमीटर है। तो भारत के क्षेत्र में सिंधु नदी का जल संग्रहण क्षेत्र कितना है? तीन लाख इक्कीस हजार दो सौ नवासी वर्ग किलोमीटर। ओवरऑल कितना जल संग्रहण क्षेत्र है? ग्यारह लाख पैंसठ हजार वर्ग किलोमीटर का, ठीक है। सिंधु नदी की कुल लंबाई की अगर हम बात करते हैं तो इसकी कुल लंबाई 2880 किलोमीटर है। और भारत में सिंधु नदी जो प्रवाहित होती है 1114 किलोमीटर की क्षेत्र में प्रवाहित होती है। भारत में सिंधु नदी की जो लंबाई है 1114 किलोमीटर है और सिंधु नदी की कुल लंबाई कैलाश मानसरोवर झील से अरब सागर तक 2880 किलोमीटर है, ठीक है। और सिंधु नदी, जैसा कि हमने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया हुआ था कि ये कैलाश पर्वत के पास कैलाश मानसरोवर झील से उद्गमित होती है, जो कि एक पर्टिकुलर जो जगह है बोखारचू नामक ग्लेशियर से उद्गमित होती है, जो कि तिब्बत के क्षेत्र में कैलाश मानसरोवर झील के पास स्थित ग्लेशियर है बोखारचू नामक ग्लेशियर, वहाँ से सिंधु नदी उद्गमित होती है। और जो बोखारचू नामक ग्लेशियर है उसको तिब्बत के क्षेत्र में सिंघी खम्ब के नाम से जाना जाता है, या इसको शेर का मुंह, इसका अगर अर्थ को अगर हम निकालें तो शेर का मुंह इसका अर्थ होगा सिंघी खम्ब, ठीक है। तो सिंघी खम्ब नाम से बोखारचू नामक ग्लेशियर को जाना जाता है तिब्बत के क्षेत्र में। अगर सिंघी खम्ब अगर ना हो तो इसको सिंगी, सिंगी की जगह सिंघी, घी, घी की जगह घी हो जाएगा और खम्बान नाम से भी इसको जाना जाता है। सिंगी खम्बान, सिंघी खम्ब या सिंगी खम्बान एक ही नाम है, जो कि बोखारचू नामक ग्लेशियर को तिब्बत के क्षेत्र में इस ग्लेशियर का नाम कहा जाता है, इसको बोखारचू नामक ग्लेशियर को, ठीक है। सिंगी खम्ब, खम्बान या जो है कि सिंघी खम्ब, ठीक है, आप स्क्रीन में देख सकते हैं लिखा हुआ, दो अलग अलग शब्द हैं। तिब्बत के क्षेत्र से जब सिंधु नदी उद्गमित होती है तो लद्दाख और जास्कर की सीमा के बीच से ये उत्तर पश्चिम की दिशा में प्रवाहित होती है और लद्दाख और बाल्टिस्तान के क्षेत्र से ये होकर के आगे बढ़ती है नदी। तो एक तरफ जो है कि सिंधु नदी प्रवाहित होती है, एक तरफ लद्दाख पड़ता है, दूसरी तरफ बाल्टिस्तान का क्षेत्र पड़ता है, तो इनके मध्य से होकर के गुजरती है सिंधु नदी। जैसा कि यहाँ पर जो बोखारचू नामक ग्लेशियर है वहाँ से उद्गमित होती है और उत्तर पश्चिम की तरफ प्रवाहित होती हुई नदी जास्कर लद्दाख के क्षेत्र से बाद में ये दक्षिण की तरफ मुड़ती है पाकिस्तान के क्षेत्र में, ठीक है। तो इस तरह से सिंधु नदी प्रवाहित होती है और इसी के ठीक विपरीत यहाँ से सतलुज नदी प्रवाहित होती है, सिंधु नदी के समानांतर प्रवाहित होते हुए मिठानकोट या मिष्ठान मिठनकोट पर आकर के ये सिंधु नदी पर मिलती है बाईं ओर से, ठीक है। सिंधु नदी की पांच प्रमुख बड़ी सहायक नदियां हैं, जिसमें वितस्ता यानी कि झेलम, चंद्रभागा यानी कि चेनाब, इरावती यानी कि रावी नदी, विपाशा यानी कि व्यास नदी, सतुंद यानी कि सतलुज नदी। और इन पांच नदियों में सबसे बड़ी जो नदी है वह है सतुद यानी कि सतलुज नदी है, जिसको सतुंद्री नाम से भी जाना जाता है। तो सतलुज नदी सबसे बड़ी सहायक नदी है। वितस्ता झेलम, चंद्रभागा चेनाब, इरावती रावी, विपाशा व्यास, सतुद सतलुज यानी कि सतुंद्री, ठीक है। तो ये प्रमुख नदियां हैं, पांच बड़ी सहायक नदियां हैं सिंधु नदी की। सिंधु नदी की अगर हम यहाँ पर मानचित्र की अगर हम बात करें तो जो मुख्य मुख्य नदियां हैं लगाने की कोशिश करते हैं तो उद्गमित होती है सिंधु नदी बोखारचू नामक ग्लेशियर के पास से और आगे बढ़ती है नदी तो सबसे पहली नदी जो बड़ी नदी मिलती है वह जास्कर या जस्कार नदी मिलती है बाईं ओर से सिंधु नदी पर, ठीक है। और ये आपको ध्यान देना है सिंधु नदी पर मिलती है, ये कहाँ पर मिलती है, ये एक जगह है नेमू जगह है, ठीक है, नेमू नामक जगह है, नेमू नामक जगह पर जास्कर नदी मिलती है जो कि जस्कार पर्वत श्रृंखलाओं से उद्गमित होती है, जो कि हिमाचल प्रदेश और लद्दाख जम्मू कश्मीर के क्षेत्र में जो पर्वत श्रृंखलाएं विस्तृत है वहां से ये उद्गमित होती है जास्कर या जस्कार नदी। और नेमू नामक जगह पर ये बाईं ओर से मिलती है सिंधु नदी पर, ठीक है। और दाईं ओर से जो सबसे बड़ी नदी है उसके बाद जो मिलती है सिंधु नदी पर वह है आपकी कौन सी नदी, श्योक नदी, ठीक है। श्योक नदी मिलती है दाहिनी ओर से, पहली बड़ी नदी है जो सिंधु नदी पर मिलती है। श्योक नदी के आगे बाईं ओर से एक छोटी नदी मिलती है जिसका नाम है सुरु नदी। सिंधु नदी उसके बाद आगे बढ़ती है और दाईं ओर से एक बड़ी नदी और मिलती है जिसका नाम है गिलगित नदी, ठीक है। फिर उसके बाद सिंधु नदी आगे बढ़ रही है और दाईं ओर से एक और बड़ी नदी आकर के मिलती है जो जिसका नाम है काबुल नदी। और काबुल नदी जो है कि अटक की जो पहाड़ियां हैं जहां पर पाकिस्तान के क्षेत्र में सिंधु नदी प्रवेश करती है तो वहां पर आकर के काबुल नदी मिलती है। और जो श्योक नदी को लेकर के एक बात है, श्योक नदी को मृत मृत्यु की नदी के नाम से भी जाना जाता है, death the river of death के नाम से भी जाना जाता है। रिवर ऑफ डेथ श्योक नदी को कहा जाता है, या मृत्यु की नदी किसको कहा जाता है, श्योक नदी को कहा जाता है, जो कि सिंधु नदी की दाहिनी ओर से सबसे पहले मिलने वाली बड़ी नदियों में मानी जाती है, बड़ी नदियों में से एक नदी है, ठीक है, दाहिनी ओर से सबसे पहले मिलती है श्योक नदी।
और जैसे कि हमने आपको बताया था, अटक के पास जो है कि आपकी काबुल नदी मिलती है पाकिस्तान के क्षेत्र में, फिर सिंधु नदी आगे बढ़ती है तो कुर्रम नदी यहाँ पर आकर के मिलती है, दाहिनी ओर से फिर आगे नदी बढ़ती है तो दाहिनी ओर से ही गोमल नदी आकर के मिलती है। गोमल और कुरमू जो नदी हैं ये सुलेमान पर्वत श्रृंखलाओं से उद्गमित होती हैं, ठीक है। सुलेमान पर्वत श्रृंखलाओं से कुर्म और गोमल नदियां उद्गमित होती हैं, दाहिनी ओर से सिंधु नदी पर मिलती हैं। बाईं ओर से सिंधु नदी पर जो नदियां मिलती हैं, सबसे पहले हमने आपको बताया कि जास्कर या जस्कार नदी मिलती है, फिर सुरु नदी मिलती है, फिर उसके बाद जो है कि सोहन नदी यहाँ पर मिलती है। सोहन नदी काबुल नदी के बाद पाकिस्तान के क्षेत्र में सोहन नदी मिलती है बाईं ओर से। और पाकिस्तान के क्षेत्र में जो है मिठनकोट या मिठानकोट पर सतलुज नदी जो सबसे बड़ी सहायक नदी है सिंधु की, वो आकर के मिलती है, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट है ये नदियाँ, आपको ध्यान देना, अभी मानचित्र में भी इन सारी चीज़ों को क्लियर कराएंगे, ठीक है। जैसा कि हमने आपको बताया था कि सिंधु नदी का ऐतिहासिक महत्व है, पौराणिक महत्व है, तो ऋग्वेद में कई नदियों का वर्णन किया गया है, जिनमें कि झेलम नदी, चेनाब नदी, रावी नदी, सतलुज नदी, गंडक नदी, ठीक है, इन सारी नदियों का वर्णन मिलता है। उसके अलावा सिंधु नदी का भी वर्णन मिलता है और जिस सिंधु नदी का वर्णन ऋग्वेद में मिलता है वो वर्तमान की ही सिंधु नदी है, कोई अलग से सिंधु नहीं, नहीं नदी नहीं है। वर्तमान में जो सिंधु नदी है वही नदी वर्णित की गई है। और सिंधु नदी का ऋग्वेद में अकेले एक सौ छिहत्तर बार उल्लेख मिलता है। अन्य नदियों के साथ सम्मिलित रूप से सिंधु नदी का चौरानबे बार उल्लेख किया गया है। तो इसी से समझा जा सकता है कि सिंधु नदी की महत्वता और सिंधु नदी का आर्थिक महत्व जो रहा था, जो इसकी कह सकते हैं कि सिंधु नदी की एक जो पहचान या विशेषता रही थी, एक जो प्रमुख नदी रही थी ऋग्वैदिक काल के दौरान, वह यहाँ पर इसको दर्शाता है, क्योंकि एक सौ छिहत्तर बार सिंधु नदी का एकमात्र नदी के तौर पर उल्लेख मिलता है, जबकि अन्य नदियों के साथ चौरानबे बार इसका उल्लेख हुआ है, ठीक है। सर्वाधिक उल्लेख इसी नदी का मिला मिला है ऋग्वेद में। और सबसे पवित्र नदी जो है कि वो सरस्वती नदी को यहाँ पर माना गया है, सरस्वती नदी को। और सरस्वती नदी को देवीतमा, मातेतमा, नदीतमा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। नदीतमा, मातेतमा, देवीतमा। ऋग्वैदिक काल के बाद जो उत्तर वैदिक काल का समय था, ऋग्वैदिक काल का समय रहा था पंद्रह सौ ईसा पूर्व से लेकर के एक हज़ार ईसा पूर्व के दौरान, और अब एक हज़ार ईसा पूर्व से लेकर के छह सौ ईसा पूर्व के मध्य के दौरान जो भी समय था, उस दौरान जो भी यहाँ पर भजनों की रचना की गई, जिन भी ग्रंथों की रचना की गई, उसमें सिंधु नदी के लिए ईश शब्द का प्रयोग हुआ है। तो ऋग्वेद के बाद जो जिन भजनों की रचना की गई, जिन स्रोतों की स्रोतों की रचना की गई है, उसमें सिंधु नदी के लिए ईश शब्द का प्रयोग किया गया है, ठीक है। वाल्मीकि के द्वारा रामायण की रचना की गई है, तो रामायण में भी सिंधु नदी का वर्णन मिलता है और सिंधु नदी को महानदी की संज्ञा यहाँ पर दी गई है, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट है, सिंधु नदी को किसकी संज्ञा दी गई है? महानदी की संज्ञा दी गई है, ठीक है। जैन ग्रंथ है जम्बू द्वीप प्रज्ञप्ति, जो कि बारह उपांग जो जैन ग्रंथ के अंतर्गत हैं, बारह उपांग, उन बारह उपांगों में से एक उपांग है जम्बू द्वीप प्रज्ञप्ति, तो उसमें भी सिंधु नदी का वर्णन मिलता है, ठीक है। तो जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट चीज़ें ये आपको यहाँ पर ध्यान देनी, ये सारी की सारी चीज़ें, ठीक है, आप इनको नोट डाउन कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो सिंधु नदी पर दाईं ओर से आकर के जो नदियाँ मिलती हैं, बाईं ओर से जो नदियाँ मिलती हैं वो लिखी गई हैं। दाईं ओर से जो नदियाँ, बाईं ओर से जो नदियाँ मिलती हैं सबसे पहले उनकी बात करते हैं। तो एक सबसे पहले जो कि जास्कर या जस्कार नदी है, सुरु नदी है, सुन नदी है, झेलम नदी है, चिनाब नदी है, रावी नदी है, व्यास नदी है, सतलज नदी है और पान जनाद नदी है, ठीक है। तो ये प्रमुख नदियाँ हैं जो कि बाईं ओर से आकर के मिलती हैं। हालाँकि इनमें झेलम, चिनाब, रावी, व्यास नदियाँ सतलुज की सहायक नदी हैं। अब सतलुज सिंधु की सहायक नदी है, तो जो भी सतलुज की सहायक नदियाँ होंगी वो सिंधु की भी सहायक नदियाँ कहलाएँगी, ठीक है। दाईं ओर से जो नदियाँ यहाँ पर आकर के मिलती हैं, श्योक नदी सबसे बड़ी उनमें है, फिर हुंजा नदी यहाँ पर है, गिलगित नदी यहाँ पर है, स्वात नदी है, कुनार नदी है, काबुल नदी है, ठीक है, कुर्रम नदी यहाँ पर है, गोमल नदी यहाँ पर है और झोब नदी है। झोब नदी जो है कि वो गोमल की ही सहायक नदी है, ठीक है, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये आपको ध्यान देना है। और इनमें से कुनार नदी भी जो है कि वो काबुल की ही सहायक नदी है, स्वात नदी भी इसी की सहायक नदी है, ठीक है, काबुल की। मोस्ट इंपोर्टेंट है जो कि आपको ध्यान देना है। और जो भी नदियाँ यहाँ पर लिखी गई हैं उनकी कोई अन्य नदियाँ भी अगर सहायक नदियाँ हैं तो वो सीधे सीधे सिंधु की भी सहायक नदियाँ कहलाएँगी, ठीक है। प्रमुख शहर जो सिंधु नदी के तट पर स्थित है उनकी अगर बात करते हैं, सबसे प्रमुख लेह यहाँ पर है और स्कार्दू यहाँ पर है। यहाँ पर ये द्रास होगा, ठीक है, टाइपिंग थोड़ा सा मिस्टेक है, यहाँ पर दासू लिखा है तो ये द्रास होगा, द्रास शहर है। और बेशम है, थाकोट यहाँ पर है, डेरा इस्माइल खान है, सुक्रुक यहाँ पर है और हैदराबाद है। ये इस्माइल डेरा, डेरा इस्माइल खान और जो है कि सुक्रुक और हैदराबाद जो है वो पाकिस्तान के क्षेत्र में पड़ते हैं, जो कि प्रमुख शहर है, सिंधु नदी के तट पर है, ठीक है। भारत के संदर्भ में आपको लेह याद रखना है कि द्रास याद रखना है, बेसम यहाँ पर याद रखना है और स्कार्दू याद रखना है, ठीक है, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। जल संग्रहण क्षेत्र इससे पहले बता चुके हैं, दोबारा से आप यहाँ पर देख सकते हैं ग्यारह लाख पैंसठ हजार वर्ग किलोमीटर का जल संग्रहण क्षेत्र है, जिसमें से भारत में तीन हजार इक्कीस हजार, तीन लाख इक्कीस हजार दो सौ नवासी वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र भारत के क्षेत्र में है जल संग्रहण का, ठीक है। यहाँ पर मानचित्र में आप सारी चीज़ों को देख सकते हैं, जिसमें कि हमने सतलुज नदी के अपवाह तंत्र को और सिंधु नदी के अपवाह तंत्र को दर्शाया हुआ है, जो कि हमने विकिपीडिया से लिया गया ये मानचित्र है। और यहाँ पर हालाँकि थोड़ा सा स्पष्ट नहीं दिख रहा है ये मानचित्र, तो दूसरा मानचित्र आपके सामने हम रख रहे हैं, इसमें अब आपको स्पष्ट रूप से सारी चीज़ें दिख रही होंगी, ठीक है। तो सिंधु नदी की बात करते हैं तो सिंधु नदी ये आप देख रहे हैं प्रवाहित हो रही है, ठीक है, पहले उत्तर पश्चिम की तरफ प्रवाहित हो रही है, बाद में ये दक्षिण की तरफ मुड़ रही है। तो जो सबसे पहले नदी आकर के मिल रही है बड़ी नदी जास्कर नदी है, जस्कार नदी है, जो कि जास्कर पर्वत श्रृंखलाओं से उद्गमित होती है और नेमू के पास ये सिंधु नदी पर मिलती है।
दाहिनी ओर से पहली जो नदी मिल रही है, सबसे बड़ी नदी श्योक नदी आकर के मिल रही है, ठीक है। और उसके बाद नदी आगे बढ़ रही है तो गिलगिट नदी आप देख रहे हैं, गिलगित नदी या गिलगिट नदी जो कि दाहिनी ओर से आकर के मिल रही है। उसके बाद यहाँ पर देख रहे होंगे काबुल नदी आकर के मिल रही है जो कि अटक के पास आकर के मिलती है सिंधु नदी पर दाहिनी ओर से। इसकी जो सहायक नदी है कुनार नदी और स्वात नदी इसकी सहायक नदियां हैं, जो कि सिंधु की भी सहायक नदियां हैं, जो कि दाहिनी ओर से आकर के काबुल नदी पर मिल रही हैं और सिंधु के ये दाहिनी ओर से मिल रही हैं, ठीक है, काबुल नदी। आगे नदी बढ़ रही है तो उसके बाद आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर ये कुर्रम नदी आकर के मिल रही है और कुर्रम की एक जो सबसे बड़ी सहायक नदी है वो है तोची नदी, ठीक है। तोची नदी भी जो है कि सहायक नदी रहेगी आपकी सिंधु नदी की। आप उसके बाद नीचे की तरफ देखेंगे तो एक प्रमुख बड़ी नदी और आकर के मिल रही है जिसका नाम है गोमल नदी, और गोमल की जो प्रमुख सहायक नदी है जो झोब नदी है, ठीक है, झोब नदी और जो है कि कुंडार नदी। कुंडार और झोब नदी सहायक नदियां हैं गो, गोमल की, जो कि सहायक नदी है सिंधु की दाहिनी ओर से आकर के मिलती है। बाईं ओर से मैं हमने आपको बताया जास्कर नदी या जस्कार नदी सबसे प्रमुख है। फिर यहाँ पर सुरु नदी आकर के मिल रही है, सोहन नदी यहाँ पर आकर के मिलती है बाईं ओर से, जो कि काबुल नदी के नीचे अटक के, जो कि आपका अटक का क्षेत्र है, ठीक है, उससे आगे जाकर के ये जो है कि सोहन नदी पाकिस्तान के क्षेत्र में ही मिल रही है सिंधु नदी से, ठीक है, अटक के क्षेत्र में। और सबसे बड़ी जो सहायक नदी है सिंधु की वो है आपकी सतलज नदी। यह आप यहाँ पर देख सकते हैं सतलज नदी, जो कि पाकिस्तान के मिठान कोट के पास या मिठन कोट के पास मिल रही है सिंधु नदी से बाईं ओर से, सबसे बड़ी सहायक नदी है, ठीक है, जो आपको ध्यान देना है। सिंधु नदी की सहायक नदियों को पर भी यहाँ पर हम चर्चा कर लेते हैं। सिंधु नदी की जो सबसे प्रमुख सहायक नदी है बाईं, जो कि इसके दाहिनी ओर से आकर के मिल रही है, ब्यास नदी यहाँ पर है, ठीक है। और ब्यास नदी उद्गमित कहाँ से होती है? तो ब्यास कुंड रोहतांग दर्रा जो हिमाचल प्रदेश है वहाँ से ये उद्गमित होती है। और यह सतलुज नदी पर हरिके नामक यहाँ पर जगह है, हरिके बांध भी यहाँ पर बनाया गया है, वहाँ पर आकर के ये मिलती है। और इस नदी की लंबाई 770 किलोमीटर है, ठीक है। और व्यास नदी कुल्लू घाटी के मध्य से उद्गमित होती है, से प्रवाहित होती है, ठीक है। कुल्लू घाटी के क्षेत्र से प्रवाहित होती है ब्यास नदी। 770 किलोमीटर इस नदी की लंबाई है और जो कि हरिके नामक जगह पर आकर के सतलुज नदी पर दाहिनी ओर से मिलती है। इसके बाद अगली जो यहाँ पर सहायक नदी है वह है आपकी रावी नदी। ये आप रावी नदी देख रहे होंगे और रावी नदी उद्गमित होती है रोहतांग दर्रे के पास से ही। ये दोनों नदियां आप देख रहे हैं, यहाँ पर ये व्यास नदी है ये और यहाँ पर ये रावी नदी है, तो दोनों रोहतांग दर्रे के पास से ही उद्गमित होती है। हालांकि व्यास नदी जो है कि व्यास कुंड से उद्गमित होती है, लेकिन रोहतांग दर्रे वाली क्षेत्र से रावी नदी उद्गमित होती है, ठीक है। और रावी नदी सराय सिद्धू नामक जगह है, सराय सिद्धू यहाँ पर जहाँ पर आकर के ये चंबा चेनाब नदी पर आकर के मिल रही है, तो चेनाब नदी पर सराय सिद्धू नामक जगह पर आकर के ये चेनाब नदी पर बाईं ओर से मिल रही है, ठीक है, जो कि सतलुज की सहायक नदी है और सिंधु की भी सहायक नदी है और चंबल की भी सहायक नदी है। तो तीन नदियों की यह सहायक नदी है रावी नदी, ठीक है, जो कि सराय सिद्धू नामक जगह पर आकर के चंबल माफ़ कीजिएगा चेनाब नदी पर आकर के मिलती है, ठीक है। और इसकी लंबाई की अगर हम बात करते हैं तो 720 किलोमीटर की इसकी लंबाई है चेन रावी नदी की 720 किलोमीटर तक ये प्रवाहित होती है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि चेनाब नदी, ये चेनाब नदी दो धाराओं से मिलकर के बन रही है, जिसको चंद्र और भागा, दो धाराओं से मिलकर के ये नदी बनती है, चंद्र और भागा, जिस कारण चेनाब नदी को चंद्रभागा नदी के नाम से भी जाना जाता है। तो चंद्रभागा दो, चंद्र और भागा दो अलग अलग नदियाँ हैं, एक का नाम है चंद्र, दूसरे का नाम है भागा, जो कि केलोंग, ठीक है, के लोंग केलोंग नामक जगह पर तांडी, केलोंग नामक जगह तांडी एक पर्टिकुलर जगह है, और केलोंग नामक पूरा क्षेत्र है, केलोंग के क्षेत्र में तांडी नामक पर्टिकुलर जगह है, वहाँ पर आकर के दोनों नदियाँ मिलती हैं, चंद्र और भागा। और आगे जब यह नदी बढ़ती है तो इसको चेनाब नदी के नाम से जाना जाता है, और इसी चेनाब नदी को चंद्रभागा नाम से भी जाना जाता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है, ये आपको यहाँ पर ध्यान देना है। और ये सतलुज नदी पर आकर के मिलती है पाकिस्तान के क्षेत्र में, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख रहे होंगे झेलम नदी, ठीक है, ये यहाँ पर ये झेलम नदी है, और ये झेलम नदी आकर के जो है कि चेनाब नदी पर मिल रही है, और जहाँ पर ये मिल रही है वो जगह है झांग, ठीक है, झांग या झंग, झांग या झंग नामक जगह है जो कि पाकिस्तान में है। झांग या झंग नामक जगह पर झेलम नदी आकर के चेनाब नदी पर मिलती है, जो कि दाहिनी ओर से चेनाब नदी पर मिल रही है। झेलम नदी जो उद्गमित होती है वो बेरी नाग नामक झरना है जम्मू कश्मीर के क्षेत्र में, तो वहाँ से ये उद्गमित होती है। और झेलम नदी के तट पर ही श्रीनगर शहर बसा हुआ है, श्रीनगर शहर झेलम नदी के तट पर है। और झेलम नदी पर जो यहाँ पर आप ये झील देख रहे हैं, ये झेलम नदी पर ही झील निर्मित है, जिस इस झील का नाम है बुलर झील। क्या है? बुलर झील यहाँ पर है, ठीक है, बुलर झील से होकर के प्रवाहित होती है झेलम नदी, और झेलम नदी पर ही बुलर झील बनी है, जो कि सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है भारत के संदर्भ में, ठीक है, मोस्ट इंपोर्टेंट जो आपको ध्यान देना है। झेलम नदी की प्रमुख सहायक नदी है किशन गंगा, और इसके अलावा कुनहार नदी भी इसकी सहायक नदी है, ठीक है। कुनहार और किशन गंगा दो बड़ी नदियाँ हैं जो कि झेलम की सहायक नदियाँ हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी मोटा मोटा जो कि नदियों से संबंधित परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। और भी चीज़ें इसमें हैं, क्या क्या हैं वो अब यहाँ पर देखते हैं कौन कौन सी चीज़ें अभी रही हैं।
तो जैसा कि श्योक नदी के बारे में हमने बताया था कि दाहिनी ओर से मिलने वाली सबसे बड़ी नदी है श्योक नदी, काराकोरम क्षेत्र से उद्गमित होती है। मृत्यु की नदी इसको कहा जाता है, रिवर ऑफ डेथ के नाम से इसको जाना जाता है। और प्राचीनतम साक्ष्यों के आधार पर कहा जाता है कि जो श्योक नदी है उसके माध्यम से मध्य एशिया के यारकंड और लद्दाख के बीच व्यापार किया जाता था। तो प्राचीन साक्ष्यों के आधार पर कह सकते हैं कि मध्य एशिया के यारकंड और लद्दाख के बीच जो व्यापार होता था वो श्योक नदी के द्वारा किया जाता था, जिसको मृत्यु की नदी रिवर ऑफ डेथ के नाम से भी जाना जाता है। अगली जो नदी है जास्कर नदी है। जास्कर नदी जो है कि सिंधु की बड़ी सहायक नदी है, बाईं ओर से आकर के मिलती है और ये जास्कर पर्वत श्रृंखलाओं के मध्य में एक गहरे खड्डों का निर्माण करती है, चट्टानों को ये काटते हुए प्रवाहित होती है और ये नेमू के पास जो है कि सिंधु नदी में आकर के मिलती है। और इसकी जो उत्पत्ति मानी जाती है वो लद्दाख हिमाचल प्रदेश के क्षेत्र में जो सरचू पठारी क्षेत्र है, ठीक है, सरचू पठारी क्षेत्र उच्च अक्षांश का पठारी क्षेत्र है सरचू, तो वहां से ये उद्गमित होती है और नेमू तक जो इसकी लंबाई है 150 किलोमीटर है। तो जास्कर नदी जो है कि जिसकी उत्पत्ति सरचू उच्च अक्षांशीय पठारी क्षेत्र से होती है, जास्कर नदी जब मिलती है नेमू नामक जगह पर सिंधु पर, तो वहां तक की जो इसकी दूरी है 150 किलोमीटर की दूरी है, ठीक है। सतलज नदी के बारे में बात करते हैं तो सतलज नदी का जो उद्गम स्थल है कैलाश मानसरोवर झील के पास से ही, राकसताल झील के पास से ये उद्गमित होती है, जिसका स्थानीय नाम तिब्बत के क्षेत्र में राकसताल या राकस झील को लोंग चेन खम्बाब के नाम से जाना जाता है। लोंग चेन खम्बाब, ठीक है, लोग चेन खम्बाब, ठीक है, जो कि आपको ध्यान देना है, ये स्थानीय नाम है राकसताल या राकस झील का, ठीक है। और सतलज नदी भारत में कहाँ पर प्रवेश करती है तो हिमाचल प्रदेश के पास सिपकिल्ला या सिपकिली सिपकी दर्रा है, तो वहां पर से ये भारत में प्रवेश करती है। राजस्थान जो हिमाचल प्रदेश का क्षेत्र है, ठीक है, हिमाचल प्रदेश के क्षेत्र में सिपकिल्ला दर्रे के पास से भारत में प्रवेश करती है सतलुज नदी। और यह हिमालयी पर्वत श्रृंखलाओं को काटते हुए गहरे खड्डों का ये भी निर्माण करती है। और भारत में जो सतलुज नदी है वो ब्यास नदी और पाकिस्तान के क्षेत्र में रावी और चेनाब नदियों के जल और झेलम नदी के जल को संग्रहित करते हुए मिठानकोट या मिठनकोट पर सिंधु नदी पर बाईं ओर से आकर के मिलती है। और राकस ताल से लेकर के या राकस झील से लेकर के जहां से उद्गमित होती है सतलुज नदी और मिठनकोट पाकिस्तान पर जब यह जाकर के सिंधु नदी पर मिलती है, वहां तक की इसकी कुल लंबाई है 1500 किलोमीटर और यह सिंधु नदी के समानांतर प्रवाहित होते हुए भारत में जो इसकी लंबाई है 400 किलोमीटर है। भारत में सतलुज नदी 400 किलोमीटर के क्षेत्र में प्रवाहित होती है, शेष तिब्बत और पाकिस्तान में प्रवाहित होती है, जिसकी कुल लंबाई 150 किलोमीटर है, डेढ़ सौ किलोमीटर है, ठीक है, 1500 किलोमीटर है।
और इसी सतलुज नदी पर भाखड़ा नागल बाँध बना पड़ा है, जो कि नागल जो है कि पंजाब का क्षेत्र है, भाखड़ा जो है कि हिमाचल प्रदेश का क्षेत्र है। तो इन दोनों के मध्य इस नदी पर भाखड़ा नागल बाँध बना है और इस बाँध पर जो जलाशय बना है, इस बाँध के द्वारा जिस झील का निर्माण हुआ है उसको गोविंद सागर झील या गोविंद सागर जलाशय के नाम से जाना जाता है। तो भाखड़ा नागल बाँध सतलुज नदी पर निर्मित झील को किस नाम से जाना जाता है? गोविंद सागर जलाशय या गोविंद सागर झील के नाम से जाना जाता है, जो कि सतलुज नदी पर निर्मित है भाखड़ा नागल बाँध के रूप में, ठीक है। ऋग्वेद के नदी सूक्त के अंतर्गत सतलुज नदी को सतुंद्री कहा गया है और सतलुज नदी जो है उसका एक ऐतिहासिक महत्व भी है, पौराणिक महत्व भी है। जिस तरह से सिंधु नदी का रहा है उसी तरह से इसका भी महत्व रहा है, ठीक है। और सरस्वती नदी को सतुंद्री नदी की सहायक नदी यहाँ पर बताया गया है वैदिक काल के दौरान, ठीक है। परवर्ती जब साहित्य रचना की गई ऋग्वे ऋग्वैदिक काल के बाद, यानी कि एक हज़ार ईसा पूर्व से छः हज़ार छः सौ ईसा पूर्व या उसके बाद के जो साहित्य रचना की गई हैं, तो उनमें सतलुज नदी को सतुद नाम से वर्णित किया गया है, जिसका अर्थ होता है कि सौ शाखाओं वाली, ठीक है। सतुंद नाम से वर्णित किया गया है सतलुज नदी को या सतुंद्री नदी को, जिसका अर्थ होता है सौ शाखाओं वाली। वाल्मीकि के द्वारा रामायण की रचना की गई है और उसी में केकई प्रदेश से अयोध्या प्रदेश को जाते समय भरत के द्वारा सतुद नदी को पार करने का वर्णन भी किया गया है। तो वाल्मीकि के रामायण में भी सतलुज नदी का वर्णन हमें देखने को मिलता है। केकई प्रदेश से अयोध्या प्रदेश जाते समय भरत के द्वारा इस नदी को पार किया गया था, ऐसी जानकारी मिलती है रामायण से। महाभारत में पंजाब की नदियों के बारे में जानकारी मिलती है, जो कि रावी, ब्यास, झेलम, चेनाब नदियाँ प्रवाहित होती हैं। तो इनके साथ साथ सतुद यानी कि सतलुज नदी का वर्णन भी महाभारत में हमें देखने को मिलता है। श्रीमद् भगवत भागवत पुराण के अंतर्गत सतलुज नदी को चंद्रभागा नाम से जाना जाता है तथा इसको मरुवृद्धा के नाम से भी जाना जाता है। तो चंद्रभागा या मरुवृद्धा के नाम से श्रीमद् भागवत पुराण के अंतर्गत सतलुज नदी का वर्णन किया गया है। विष्णु पुराण में भी सतलुज नदी का वर्णन मिलता है और सतुद को हिमवान पर्वत से निस्तृत यानी कि निकलने वाली, हिमवान पर्वत से निकलने वाली नदी कहा गया है, जो कि हमने आपको बताया था कि राकसताल तिब्बत के पास स्थित कैलाश मानसरोवर झील से ये उद्गमित होती है आपकी सतलुज नदी, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है, आपको ध्यान देना है, ठीक है। इसीलिए इसको हिमवान पर्वत से निस्तृत नदी कहा गया है।
स्पीति नदी की बात करते हैं तो स्पीति जो नदी है वह सहायक नदी है सतलुज की, और ये जो कि कुजुम दर्रे से उद्गमित होती है, ठीक है, कुजुम दर्रे से उद्गमित होती है। और ये राज्य जो हिमाचल प्रदेश का किन्नौर जिला है, हिमाचल प्रदेश का किन्नौर जिला, वहाँ पर नामगिया नामक जगह पर यह सतलुज नदी पर मिलती है। तो नामगिया नामक जगह पर राजस्थान के, माफ़ कीजिएगा, हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले में जो नदी आकर के सतलुज नदी पर मिलती है उसका नाम है स्पीति नदी, ठीक है, स्पीति नदी। स्पीति घाटी भी यहाँ पर है और स्पीति नदी भी प्रवाहित हो रही है, ठीक है। झेलम नदी अगली नदी है। झेलम नदी की बात करते हैं तो झेलम नदी का जो उद्गम स्थल है पीर पंजाल पर्वत श्रृंखलाओं के पास बेरी नाग नामक झरने से उद्गमित होती है और झेलम नदी उत्तर पश्चिम की दिशा में प्रवाहित होती है। बुलर झील में ये मिलती है और बुलर झील के बाद फिर ये आगे बढ़ती है श्रीनगर शहर, इससे पहले भी बता चुके हैं, इसी के तट पर स्थित है। और झेलम और रावी नदी जो है कि पाकिस्तान के झंग के पास चेनाब नदी पर आकर के मिलती हैं। तो चेनाब नदी पर रावी और झेलम नदी झंग के पास मिलती है। रावी नदी बाईं ओर से मिलती है, झेलम नदी दाईं ओर से मिलती है, ठीक है, आपको ध्यान देना है। झेलम नदी की जो सहायक नदी है किशनगंगा एक प्रमुख सहायक नदी है जो कि पाकिस्तान में नीलम नाम से जानी जाती है। तो पाकिस्तान में किशनगंगा को किस नाम से जाना जाता है? नीलम नदी के नाम से जाना जाता है, जो कि झेलम की सहायक नदी है। लूनी नदी की बात करते हैं तो लूनी नदी पश्चिमोत्तर भारत के क्षेत्र में प्रवाहित होने वाली एक प्रमुख नदी है, जो कि अजमेर के पास जो अरावली पर्वत श्रृंखलाएं हैं वहां से ये उद्गमित होती है। अजमेर की, अजमेर में स्थित दक्षिण पश्चिमी जो अरावली पर्वत श्रृंखलाएं हैं उससे उद्गमित होती है लूनी नदी और ये 320 किलोमीटर तक प्रवाहित होने के बाद गुजरात के कच्छ के रण में प्रवेश करती है और वहां पर जाकर के ये लुप्त हो जाती है। तो लूनी नदी एक ऐसी नदी है जो कि समुद्र में जाकर के नहीं मिल पाती है, कच्छ के रण में ही यह नदी विलुप्त हो जाती है 320 किलोमीटर के क्षेत्र में प्रवाहित होने के बाद गुजरात में। और अरावली पर्वत श्रृंखलाएं अजमेर में जो स्थित अरावली पर्वत श्रृंखलाएं हैं वहां से ये उद्गमित होती है लोनी नदी, ठीक है। अन्य नदियां यहाँ पर दी गई हैं। सोन नदी के बारे में इससे पहले भी बता चुके हैं, जो कि जब हम गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र नदियों के बारे में चर्चा कर रहे थे तो उनके अपवाह तंत्र पर इन नदियों के बारे में जानकारी पहले भी बता चुके हैं। आप यहाँ पर दोबारा से इनको पढ़ और देख सकते हैं, ठीक है। कोसी नदी के बारे में बता चुके हैं, दामोदर नदी के बारे में बता चुके हैं। दामोदर नदी के बारे में एक महत्वपूर्ण बात यह है कि इस नदी से जो है कि एंडन नदी, एंडन माफ़ कीजिएगा, एंडन नहर निकाली गई है, जो कि दामोदर नदी से निकाली गई है। 1938 में यह नहर बनाई गई थी, ठीक है। और दामोदर नदी के बारे में एक खास बात एक और यह है कि दामोदर नदी जो है वो जैव मरुस्थल का निर्माण करती है। तो दामोदर नदी जो है कि जैव मरुस्थल का निर्माण करती है और एडन नहर इसी नदी से बनाई गई है, जो कि दामोदर नदी से 1938 में ये नदी, यह नहर बनाई गई थी। दामोदर नदी की कुल लंबाई 541 किलोमीटर है, ठीक है, जो कि आपको ध्यान देना है। संकोश नदी के बारे में बता चुके हैं इससे पहले भी, ब्रह्मपुत्र की ये सहायक नदी है और असम तथा बांग्लादेश की सीमा पर ये आकर के मिलती है ब्रह्मपुत्र नदी पर, दाहिने ओर से ये ब्रह्मपुत्र नदी पर मिलती है, ठीक है। और असम और पश्चिम बंगाल की सीमा रेखा भी निर्धारित करती है कुछ हद तक संकोश नदी, ठीक है, ये आपको यहाँ पर ध्यान देना है। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें लिखी गई हैं, इससे पहले नदियों के उद्गम स्थल और कहाँ पर आकर के मिलती है वो बता चुके हैं, आप इनको दोबारा से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, इनको नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है। ये यहाँ पर सहायक नदियाँ हैं, इनको भी आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, इससे पहले भी ऊपर हम बता चुके हैं। उम्मीद है ये वीडियो का अंक आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो अपने साथियों से भी साझा करें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य प्रेस करें ताकि हमारे चैनल पर अपलोड किए जाने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलते चलते मानचित्र के साथ आपको हम यहाँ पर छोड़ते हुए जा रहे हैं सिंधु नदी और सतलुज नदी को लेकर के। देखिए, सिंधु नदी के बारे में एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर छूट गई है जो हम आपको बताना चाह रहे हैं। सिंधु नदी जल समझौता हुआ है भारत और पाकिस्तान के बीच 19 सितंबर 1960 को। 19 सितंबर 1960 को सिंधु जल समझौता हुआ है भारत और पाकिस्तान के बीच। इस समझौते के तहत ब्यास नदी, रावी नदी और सतलुज नदी का जल भारत को मिलेगा 80 प्रतिशत और सिंध नदी, चेनाब नदी और झेलम नदी का जल मिलेगा पाकिस्तान को 80 प्रतिशत। यानी कि सिंधु नदी, चेनाब नदी और झेलम नदी का 80 प्रतिशत जल पाकिस्तान उपयोग करेगा, जबकि व्यास नदी, रावी नदी और सतलुज नदी के 80 प्रतिशत जल को भारत प्रयोग में कर, भारत प्रयोग करेगा अपने सिंचाई के लिए, पेयजल की समस्या को पूरा करने के लिए, ठीक है, जो कि 19 सितंबर 1960 के सिंधु जल समझौते के तहत इसको किया गया है, ठीक है। चलिए, ये सारी जानकारी थी जो कि हमने आपके सामने रखने की कोशिश करी है। उम्मीद है ये वीडियो का अंक आपको पसंद आएगा। मिलेंगे अपने अगले वीडियो के अंक में, जिसमें हम बात करेंगे जो भी सिंधु नदी है, सतलुज नदी है और इनकी जो सहायक नदियां हैं उन पर जो भी नदी घाटी परियोजनाएं निर्मित की गई हैं उन पर हम चर्चा करेंगे। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। घर पर रहें, स्वस्थ रहें, अपने अपनों का ध्यान रखें। जय हिंद, जय भारत।